हेलो फ्रेंड्स सोम्याज किचिन में आपका स्वागत है आज बना रहे हैं सफेद मतर सफेद मतर एक बेसिक रेसिपी है बहुत सारी रेसिपी में हम सफेद मतर को यूज करते हैं खास करके जो चटपटी चाट बनती है न वो सफेद मतर के बिना नहीं बनती है ज्यादा तर चाट में सफेध मतर का यूज किया जाता है चाहें वो आलु टिकी हो या गोल कपपे हो तो बहुत ही मजाता है चाट कहाने में तो उसके लिए एक बेशिक रैसिपी है सफेध मतर को एकदम परफेक्ट तरीके से लिक softly चलिए एकदम परफेक्ट से सफेद मतर को बनाते हैं एक तरह के इसकी मतर अची तरह के से फूल जाए और California तो बनने में बहुत ज्यादा टाइम भी लगेगा और वह अंदर से बहुत जरूरी होता है और यह इस तरह की की सफेद उखिन आती है आप देख सकते हैं सफेद मटर को पूरी रात के लिए मैंने भीगो के रख दिया था इस तरीके से मैंने मटर को धो कर के कुकर में कर दिया है आप देख सकते हैं और इतना पानी डालना है कि बस मटर पानी में डूब जाए नमक डालेंगे टेस्ट के अनुसार और चुटकी बन जाए और जैसे ही सीटी आने वाली होगी उसमें जैसे ही विसल आने वाली होगी ना तभी गैस को एकदम स्लो कर देंगे बिल्कुल स्लो कर देंगे और स्लो गैस पर कम से कम चार से पांस सीटी आने देंगे तब तक गैस पर ही रखेंगे कोकर को उसके बाद गैस को बं आप अपनी today can you cannot do on the tag crblaster services ङुन्न मTर को से जेता है कि मेरा हम मंच all का पान op 2 दरड़ा का ओम U इसो कि आप इसमें पानी से मिला सकती है और यह ऑगरम उभर्म मटर आप आप पार आपने देखा होगा कि जब भी हम मटर और चने उबालते हैं तो सारा कोकर खराब हो जाता है जो पानी होता है वो कोकर के ऊपर आ जाता है और वो चिपक जाता है गैस भी खराब हो जाती है अगर आप इस तरीके से मटर को बालेंगे या चनी को बालेंगे तो आप देख सकते हैं बिलकुल भी कोकर खराब नहीं होगा नहीं गैस खराब ह और जब तक कोकर में से सारा प्रेशर ना निकल जाए तब तक कोकर को खोलेंगे नहीं अगर बीच में ही जैसे प्रेशर रहता है और कोकर में से प्रेशर को निकाल देते हैं और फिर खोलते हैं तो मटर बीच में से अधकची सी रह जाती है वो अच्छी तरीके से उबल नही करें फिर मिलते एक नई वीडियो के साथ बाबाए